प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने रघुवंशम का संकलन किया है? यानी कि रघुवंशम के लेखक कौन है वो आपको बताना है। ऑप्शन में दे रखा सूरदास, कबीरदास, कालिदास, तुलसीदास। तो सभी के बारे में बहुत ही डिटेल से जानेंगे, सिर्फ आप लोग ध्यान से देखना है। पहला ऑप्शन में दिया सूरदास। सूरदास का एक बहुत ही मतलब फेमस रचना है और उस रचना का नाम है सूरसागर। तो सूरसागर के लेखक कौन है? तो सूरदास है। कौन है? सूरदास। कबीरदास का एक बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है बीजक। बहुत बार एग्जाम पूछा भी गया, बीजक किसकी रचना है? कबीरदास। और तुलसीदास का रामचरितमानस, रामचरितमानस के लेखक कौन है? तुलसीदास है। इसके अलावा जो बच गया वही आंसर होगा ऑप्शन सी कालिदास। तो रघुवंशम के लेखक कौन है? कालिदास। इसके अलावा कालिदास का बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, उन सभी को आप एक बार देख लीजिएगा। प्रश्न पूछेगा रघुवंशम, रघुवंशम, कुमार संभवम, कुमार संभवम, रघुवंशम, इसके अलावे मेघदूतम, मेघदूतम, ये सभी रचना कबीरदास के हैं। मालविकाग्निमित्र, तो याद रखिए कालिदास की रचना रघुवंशम, कुमार संभवम, मेघदूतम, मालविकाग्निमित्र और सूरदास के सूरसागर, कबीर, बीजक, तुलसीदास, रामचरितमानस। तो सभी के बारे में बता दिए, आप इस सभी को याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, भारत की निम्नलिखित में से कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो याद रखिएगा कर्क रेखा को दो बार काटती है और ये मकर रेखा को दो बार काटती है और विषुवत रेखा को दो बार काटने वाली नदी, तीनों को याद रखिएगा। तो कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी का नाम है माही नदी। कौन सी नदी? माही नदी। मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी का नाम है लिम्पोपो नदी, लिम्पोपो नदी। यहाँ से प्रश्न पूछते हैं एग्जाम में, आप याद रखिएगा। मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी लिम्पोपो नदी, कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी माही नदी, विषुवत रेखा को दो बार काटने वाली नदी कांगो नदी या जायरे नदी, याद रखिएगा। तो तीनों को आप याद रखिएगा। और प्रश्न पूछता है कि ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहाँ से होकर तीनों रेखाएं गुजरती है, कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा, यानी विषुवत रेखा। तो आपका आंसर होगा अफ्रीका महाद्वीप। तो अफ्रीका महाद्वीप से तीनों रेखाएं गुजरती है, इसको आपको ध्यान में रखना है। तो इसका आंसर क्या होगा? कर्क रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? तो माही नदी। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ साथ मकर और विषुवत दोनों को याद रखिएगा। अगर सेशन अच्छा लग रहा तो लाइक भी कर दीजिएगा। ये आ गया हिस्ट्री से संबंधित प्रश्न। प्रश्न है, मैसूर साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? दूसरा आपको बताना है। तो हम सभी के बारे में बता देते हैं। एंग्लो मैसूर युद्ध, एंग्लो, एंग्लो मैसूर युद्ध पहला कब हुआ था? तो पहला हुआ था सत्रह सौ छियासठ से उनहत्तर, दूसरा हुआ था सत्रह सौ अस्सी से चौरासी, तीसरा हुआ था सत्रह सौ नब्बे से बिरानवे और सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी। तो चारों को याद रखिएगा, पहला एंग्लो मैसूर युद्ध सत्रह सौ छियासठ से उनहत्तर, दूसरा कब हुआ था सत्रह सौ अस्सी से चौरासी, तीसरा कब हुआ था सत्रह सौ नब्बे से बिरानवे और चौथा में तो टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी। यहाँ पे दूसरा पूछा गया था तो दूसरा हो जाएगा सत्रह सौ अस्सी से चौरासी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सत्रह सौ अस्सी से चौरासी दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध लड़ा गया था। पहला कब? छियासठ से उनहत्तर, तीसरा कब? नब्बे से बिरानवे। तो आप चारों को याद रखिएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है उपनिषद, कुल कितने उप-, उपनिषद हैं? उपनिषद, उपनिषद कुल एक सौ आठ। कितने हैं? एक सौ आठ। तो यहाँ प्रश्न में पूछा गया कि उपनिषदों में प्रयुक्त भाषा, जो भाषा प्रयुक्त किया गया था वो भाषा कौन सा हो? ऑप्शन में दिया पाली, ब्राह्मी, संस्कृत, प्राकृत। तो बता दे उपनिषद में कुल कितने? एक सौ आठ। भाषा कौन सा? संस्कृत। उपनिष-, उपनिषद में कौन सा भाषा प्रयुक्त है? तो संस्कृत। इसका आंसर पाली भी नहीं होगा, ब्राह्मी नहीं होगा, प्राकृत भी नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संस्कृत। इसको आपको ध्यान में रखना है। अगर वेद पूछता तो चार, वेदांग पूछता तो छः, इस सबको आप याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से एग्जैक्ट डाटा पूछ लिया जाता है। प्रश्न निम्नलिखित में से कौन लाइकेन में एक सहजीवी संबंध के साथ रहते हैं? लाइकेन, लाइकेन यहाँ से प्रश्न पूछते हैं। लाइकेन शैवाल और कवक के मिलने से बना है। शैवाल और कवक का सहजीवी है क्या? लाइकेन, याद रखिएगा, शैवाल और कवक का। तो वायु प्रदूषण का सूचक भी कौन है? लाइकेन है। शैवाल का अध्ययन फाइकोलॉजी, कवक का अध्ययन माइकोलॉजी, इसको याद रखिएगा। अब प्रश्न में दिया है क्या कि लाइकेन में एक सहजीवी संबंध है किसके बीच? शैवाल कवक, शैवाल प्रोटोजोआ, शैवाल विषाणु या केवल एक शैवाल? नहीं, ये गलत हो जाएगा। शैवाल विषाणु नहीं होगा, शैवाल प्रोटोजोआ नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। प्रश्न है तीस्ता नदी किसकी सहायक नदी है? ऑप्शन में दे रखा गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा। तो याद रखिएगा इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है तीस्ता नदी। और लोहित नदी कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो लोहित नदी भी ब्रह्मपुत्र नदी की ही सहायक नदी है, याद रखिएगा। और यमुना गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है। प्रश्न पूछता है कि गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी तो यमुना हो जाएगा। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी, गंगा की सबसे बड़ी सहायक, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना हो जाएगा। इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और नर्मदा ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है, अरब सागर में गिरती है।
अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है रीट से संबंधित। पहली बात, जो रीट होता है, रीट जारी कौन करता है? रीट जारी करता है कौन? रीट जारी करता है कौन? रीट जारी करता है तो याद रखिएगा सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय, उसके बाद उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय दोनों के द्वारा रीट जारी किया जाता है। प्रश्न पूछा गया था बिहार पुलिस के एग्जाम में ही कि रीट जारी किया जाता है। ऑप्शन में दे रखा था सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, ऑप्शन सी में दिया दोनों, ऑप्शन डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा आंसर हो जाएगा सी, ए बी दोनों, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के द्वारा रीट जारी किया जाता है। आप इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब प्रश्न में पूछा गया था कि बंदी प्रत्यक्षीकरण जो हेबियस कॉर्पस है, पांच प्रकार के रीट, रीट कितने तरह के होते हैं? पांच प्रकार के, पांच प्रकार के रीट कितने प्रकार के? पांच प्रकार, पांच रीट होते हैं, कितने? पांच, याद रखिएगा। तो जिसमें से एक बंदी प्रत्यक्षीकरण है हेबियस कॉर्पस, जारी की शक्ति किसके पास है? उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय, जिला और सत्र न्यायालय, ए बी दोनों। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ए बी दोनों, यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों के द्वारा रिट जारी किया जाता है। रिट में भी कौन सा है? हेबियस कॉर्पस, बंदी प्रत्यक्षीकरण, इसको याद रखना है। नेक्स्ट है धारा नियंत्रक, ये फिजिक्स से संबंधित प्रश्न है, बहुत अच्छा है। धारा नियंत्रक एक होता है प्रतिरोधक, देखिए कुछ कुछ हम सीन बता देते हैं। प्रतिरोधकता, प्रतिरोधक का सीन होता है ऐसे ऐसे। धारा नियंत्रक पूछेगा या परिवर्ती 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 प्रतिरोध पूछेगा, परिवर्ती प्रतिरोध पूछेगा या धारा नियंत्रक, दोनों बात एक ही है, धारा नियंत्रक, ठीक है। इसका सिंबल ऐसे होता है, ऐसे होता है इसका सिंबल, याद रखिएगा। तो यहाँ धारा नियंत्रक किसका दूसरा नाम है? तो परिवर्तित प्रतिरोध का दूसरा नाम है धारा नियंत्रक, इसका सिंबल बता दिए, याद रखिएगा। प्रश्न है सविनय अवज्ञा अभियान पूरी तरह समाप्त हो गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कब हुआ था? 12 मार्च 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था और समुद्र के पानी से नमक बनाकर नमक कानून को तोड़ा था 6 अप्रैल 1930, 6 अप्रैल 1930 कहाँ शुरू हुआ था? दांडी यात्रा किससे संबंधित है? सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है, साबरमती आश्रम, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अब प्रश्न पूछा गया था पूरी तरह से समाप्त कब हुआ था सविनय अवज्ञा आंदोलन, वो आपको बताना है। ऑप्शन में दिया उन्नीस सौ सत्रह थोड़े होगा, तेईस नहीं होगा, तैंतालीस नहीं होगा, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, उन्नीस सौ चौंतीस में पूरी तरह से समाप्त हो गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन, याद रखिएगा। नमक जो है सत्याग्रह, इसका संबंध सविनय अवज्ञा आंदोलन से है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। प्रश्न निम्नलिखित में से कौन सा विदेशी यात्री मोरक्को का था और उसने रेहला लिखी थी? रेहला पुस्तक बहुत ही महत्वपूर्ण है, रेहला, रेहला पुस्तक है और ये मोरक्को का था। रेहला पुस्तक लिखने वाला कहाँ का था? मोरक्को देश का था। मोरक्को, मोरक्को का राजधानी पता है क्या होता है? मोरक्को का राजधानी तो रबात, क्या होता है? रबात। और ये कौन थे, उसका नाम? तो ये थे इब्न बतूता। कौन थे? इब्न बतूता।
तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इब्न बतूता। प्रश्न डुरंड रेखा किन दो देश के बीच है? भारत पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ, भारत चीन के बीच मैकमोहन, और डुरंड रेखा है वो पहले भारत और अफगानिस्तान के बीच था डुरंड रेखा। जब से पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर जो कब्जा कर लिया है पाकिस्तान, तो अब वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, डुरंड रेखा किसके बीच है? तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच। प्रश्न है ये करंट से दिखाई दे रहा है तो बड़ा करके क्वेश्चन दिखा देते हैं। प्रश्न में है कि हाल ही में आर ट्वेंटी वन टीका खबरों में था, इसका प्रयोग किस बीमारी के लिए किया जाता है? आर ट्वेंटी वन टीका है, आर ट्वेंटी वन इसका प्रयोग किया जाता है किस बीमारी, वो आपको बताना है। ऑप्शन में देखिए क्या क्या दिया हुआ है। ऑप्शन में मलेरिया दिया हुआ है, क्षय रोग, कोविड नाइन्टीन, एड्स। तो एड्स नहीं होगा, कोविड नाइन्टीन नहीं होगा, क्षय रोग नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मलेरिया में R twenty one, R twenty one याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था। आई होप आप ये आज के सारे प्रश्न आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो हमारा वीडियो को लाइक कीजिए तथा हमारा यूट्यूब चैनल Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching video, धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।